एल्लो एवरिवन दिस इस गेवी योर फेलो और आपका स्वागते फिर से इस चैनल पर आज मैं लेक्या हूँ आपके सारे कॉश्चन के आंसर यहां पर आपके कोश्चन यहां पर मैंने कंपाईल किये हैं सारे कॉश्चन और ये कोश्चन मुझे पिछले एक-दो महीने से आ प्रिव को चले रहे होंगे या बहुत सारे केसिज देखने को मिले होंगे बहुत सारे प्रिवाइड में नियुक्त कर नहीं है तो दोस्तों यहां पर यह टेंशन लेने के जड़ूट्ट है यहां पर मैं आपको बताता हूँ कि एक्च्वल में आपके जितने भी वी कोश्च होंगे तो भाई यहां पर आपके सारे कोश्चन मैंने कर दी हैं कमपाईल और एक गर्टम करते हैं इन सब के आंसर तो सबसे पहला कुश्चन सब मैं फेल हो गया answer कोई बात नहीं कोई फर्थ नहीं परता क्योंकि प्रीबोल्ट होता है सिर्फ आपके evaluation के लिए इसका आपके main बोल्ट से कोई लेना देना नहीं है यह होता है self assessment के लिए जैसे आप daily exam देते हो आप test लेते हो आप मतलब प्रीबोर्ड में फेल हो गया तो क्या मुझे एड्मिन कार्ड मिलेगा बिलकुल मिलेगा यहां पर घबराने वाली बात नहीं है यहां पर आप सुनते होगे बहुत सारे टीचर से स्कूल से या फिर आपके अगल वगल में जो लोग है वो बोलते हैं कि अगर आप प्रीबोर कारड नहीं रोक सकते नमबर थ्री प्रीबोर्ड के मार्क्स में में एरफ होते हैं कि नहीं नहीं होते यहां पर आप इस सीज़ को ध्यान रख लो अगर आपका खराब हो गया है आप फेल हो गए हो या कम नंबर आगए है वहाँ पे कोई बीटेंशन वाली बात नहीं है क्योंकि जो प्रीबॉल्ट के मार्क से वह खतम हो जाते हैं आपके प्रीबॉल्ट में ही मतलब स्कूल लाइफ के अंदर ही वह हो जाते हैं जब आप ज सबसे ज़रूरी चीज है क्योंकि आपको फाइनल रेजल्ट का वह बनता है आपका थीयूरी प्लस आपको प्रैक्टिकल्स सब्सक्राया फेल तो पहली बात तो वैसे वह फेल होते हों कि यहाँ पर स्कूल होते हैं मुऺंश करते हैं वह पुश करते हैं बच्चों को कोशिश करते हैं कि आप के से भी करके practical एगजांस क्लिर कर लो लेकिन इनकेस आप आटेक्स बाइब जाते हो तो यहां पर दिक्कत है पहले ऐसा हुआ करता था कि प्रेक्टिकल स्कूल को मिला के पास किया ज तो फिर हो डेसाइब करुद करिए कि 11 स्रीम मिलने वाली है या फिर आप 12 तो फिर हो फिर हो रिसाइब करेंगे कि आपको कॉलेज कॉलिज कौन सा मिलने वाला है कौन से स्ट्रीम मिलने वाली है तो भाई यहां पे पर भी ऐसा कुछ नहीं है जैसा कि मैंठ बताई parenth kleine exam सर्फ एक्जाम में एपसेंट तो अब क्या करना है तो भाई देखो अगर आप प्रीवर्ड एक्जाम में एपसेंट हो गए हो तब भी यहां पर कोई घवराने वाली बात नहीं है इंफेक्ट यह पूरा डिपेंड करता है आपके स्कूल पर वो चाहे तो आपका प्रीवर्ड दु के लिए तो यहां पर अगर आप एपसेंट हो गए हो तो बहुत घवरान वाली बात नहीं है क्योंकि उससे डर के आप अपने में एक्जाम को खराब मत करना तो यह थे दोस्तों यहां पर में कोशन जो आपने पूछे तो मेरे से इसके बाद घुमा फिरा के कुछ छोटे म नंबर चाहिए तो आप अपने टीजर से अपने स्कूल से बोलो कि हमें प्रॉपर स्लिवर्स दें मुझे लगता है आपको पता होगा लेकिन यहां पर प्रॉपर स्लिवर्स लो और उसके प्रिपरेशन करो बात रिल पासिंग की तो यहां पर आपको आपको 33% चाहिए पसंद आई होगी तो मेरे आपसे ही रिक्वेस्ट है कि जो हो गया उसे आप छोड़ो अब आगे जो होने वाला है उसकी तैयारी करो तो आप बिल्कुल अच्छे से टाइम के बिल्कुल करो अपने आने वाले बोल्ट के एक्साम के लिए तो इसके साथ करते हैं दोस्तों इस वीडियो को खतम आगे फिर मिलेंगे अपनी नई वीडियो में तब तक के लिए और वेस्ट